Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे William Wordsworth की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है The Tables Turned. ये पोएम 1798 में लिखी गई थी और उसी साल इसे पब्लिश भी किया गया था उनकी कलेक्शन Lyrical Ballads में। ये पोएम 32 लाइंस की है और 8 क्वाट्रेन्स में बांटी गई है। हर क्वाट्रेन की राइमिंग स्कीम है A B A B. Friends, इस पोएम की थीम है इम्पोर्टेंस ऑफ नेचर, यानी नेचर हमारी ज़िंदगी में क्या रोल प्ले करती है। नेचर ही इंसान की बेस्ट टीचर है और पोएट का कहना है कि बुक्स तो बिल्कुल खाली पत्तों की तरह हैं, बिल्कुल एम्प्टी है, हमें एम्प्टी नॉलेज देते हैं, मगर नेचर हमें ह्यूमन, ईविल और गुड सभी के बारे में सिखाती है। इससे बेहतर टीचर हमारी ज़िंदगी में नहीं हो सकता है। Friends, William Wordsworth romantic age के एक पोएट थे, यानी वो एक रोमांटिक पोएट थे और उनका जन्म हुआ था सेवेंथ अप्रैल 1770 में। उनकी डेथ हुई थी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल 1850 में। साथ ही वो ब्रिटेन के पोएट लॉरेट भी रह चुके हैं। वो अपनी कलेक्शन Lyrical Ballads के लिए बहुत ज़्यादा फेमस हैं, जो उन्होंने अपने साथी पोएट एस टी कॉलरिज के साथ मिलकर लिखी थी। हमने पहले भी इनकी कई पोएम्स को डिस्कस किया है, तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और पोएम को रीड करके समझने की कोशिश करते हैं। Up up my friend and quit your books, यानी उठो उठो मेरे दोस्त और अपनी किताबों को छोड़ दो। और surely you will grow double, वरना ज़रूर ही तुम यूँ बैठे बैठे मोटे हो जाओगे और अपने साइज़ का डबल हो जाओगे। Up up my friend and clear your looks, यानी उठो उठो मेरे दोस्त और तुम्हारे चेहरे पर ये जो एक्सप्रेशंस हैं, ये जो लुक्स हैं, उन्हें दूर करो, यानी खुश हो जाओ। Why all this toil and trouble, यानी क्यों इतनी टेंशन लेते हो, इतने कंफ्यूज्ड क्यों हो। The sun above the mountain's head, यानी सूरज अब पहाड़ों के ऊपर आ गया है, यानी शाम का समय हो चुका है। A freshening lustre mellow through all the long green fields has spread, यानी कि एक फ्रेश सी रोशनी और खुशबू इन लंबे हरे मैदानों में फैल गई है। लस्चर का मतलब होता है खूबसूरत रोशनी और मेलो का मतलब होता है खुशबू। His first sweet evening yellow, और ऐसा लग रहा है कि ये सूरज की रोशनी के कारण ये मैदान सुनहरे रंग के हो गए हैं, यानी ये पीले रंग के नज़र आने लगे हैं शाम के समय।
Books 'tis a dull and endless strife, यानी किताबें तो एक बोरिंग और एंडलेस यानी कभी ना ख़त्म होने वाली स्ट्राइफ है, संघर्ष है। Come hear the woodland linnet. Friends, woodland linnet एक तरह की बर्ड होती है जो बहुत ही म्यूज़िकल है, बहुत अच्छा गाती है। तो पोएट कहते हैं कि यहाँ आओ और उस लिनेट की आवाज़ को सुनो। How sweet his music on my life, कितना मीठा गाना है उसका, मानो ये मेरे जीवन के बारे में गा रही हो, इतना मधुर गाती है वो। There's more of wisdom in it, और उसके गाने में विजडम भी है यानी समझदारी भी है। And hark how the throstle sings, and hark, hark मतलब सुनो, और सुनो कितनी खूबसूरती से गाती है वो थ्रॉसल। थ्रॉसल भी एक तरह की बर्ड होती है, तो उसका भी गाना कितना खूबसूरत है ये सुनो। He too is no mean preacher, वो भी किसी प्रीचर से यानी किसी उपदेश देने वाले से कम नहीं है। Come forth into the light of things, यानी बाहर आओ लाइट ऑफ थिंग्स में, यानी नेचर में, उन चीज़ों में जो असल में एग्जिस्ट करती हैं तुम्हारे आसपास। Let nature be your teacher, और नेचर को अपना टीचर बनने दो, यानी नेचर से सीखो, ये किताबों से क्या सीखते हो। She has a world of ready wealth, और नेचर के पास वेल्थ है, भरा हुआ, और वो वेल्थ क्या है तो नॉलेज और teachings. Our minds and hearts to bless, और वो हमारे मन को, हमारे दिलों को ब्लेस करती है। Spontaneous wisdom breathed by health, हमें विजडम देती है और साथ ही उसके साथ हेल्थ भी देती है। ट्रुथ ब्रीथ्ड बाय चीयरफुलनेस, और साथ ही हमें खुशियाँ देती है सच्चाई के साथ। यानी जो नेचर है उसकी गिफ्ट्स बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं, बहुत ही अजीब अजीब ब्लेसिंग्स हैं, लेकिन ये सभी हमारी भलाई के लिए हैं और इन सभी से हमें खुशियाँ मिलती हैं। अब फ्रेंड्स, ये जो स्टैंजा है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी सेइंग्स है, बहुत पॉपुलर रहा है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। One impulse from a vernal wood, यानी एक इम्पल्स, एक तत्व या एक आवेग किसी स्प्रिंग सीजन की लकड़ी का, वर्नल यानी स्प्रिंग सीजन की लकड़ी का, जब वो बहुत स्ट्रांग होती है। May teach you more of man, वो तुम्हें मैन के बारे में, इंसान के बारे में ज़्यादा सिखाएगी। Of moral evil and of good, यानी बुराई और अच्छाई के बारे में, than all the sages can, जितना कि सभी सेजेस यानी सभी साधु भी नहीं बता पाएंगे। यानी नेचर जो है वो तुम्हें ह्यूमंस के बारे में, अच्छाई और बुराई के बारे में, सभी के बारे में उन साधु संतों से भी ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकती है। जबकि जो साधु होते हैं उन्हें माना जाता है कि वो सभी ह्यूमंस में सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं।
Sweet is the lore which nature brings, यानी वो नॉलेज, लोर मतलब नॉलेज जो नेचर हमें देती है वो बहुत ही स्वीट है, बहुत अच्छा है। आवर मेडलिंग इंटेलेक्ट, यानी हमारे बदलते हुए कंफ्यूज नॉलेज जो कि misshapes the beauteous forms of things, चीज़ों की जो खूबसूरती होती है उसे बदल देते हैं और ख़राब कर देते हैं। जो चीज़ों की असली खूबसूरती होती है उसे ये समझते ही नहीं हैं, इतना हम उसके बारे में सोचने लगते हैं। वी मर्डर टू डिसेक्ट, और हम उसकी मीनिंग को जानने में, उसके अंदर की गहराई को जानने में उस खूबसूरती का मर्डर कर देते हैं, यानी हम उस ब्यूटी को बर्बाद कर देते हैं। Enough of science and of art, यानी बहुत पढ़ ली तुमने ये साइंस और art. Close up those barren leaves, बंद कर दो उन किताबों को जो खाली पत्तियों की तरह हैं, उनमें तो कोई नॉलेज नहीं है, बिल्कुल एम्प्टी हैं वो। Come forth and bring with you a heart, यानी बाहर आओ और अपने साथ एक दिल भी लेकर आओ। दैट वॉचेस एंड रिसीव्स, वो दिल जो देखता है और समझता है, यानी जो नेचर को समझ सकता है और उसे पसंद कर सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोयम ख़त्म होती है। पोयम में नेचर को ना केवल ब्यूटीफुल माना गया है बल्कि वो मैन के लिए एक बहुत ही अच्छी टीचर है और इंसानों को इन किताबों को पढ़ना छोड़कर नेचर से ही सब कुछ सीखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी William Wordsworth की पोयम The Tables Turned.